तो आंसर है B, बेटा प्रोविजन कॉंट्रा एसेट होता है, प्रोविजन जब भी बढ़ता है तो क्रेड़िट, आगे बात केते हैं कुसम 11, इमरान डेप्रिशेट इस मशिनरी है, 20% पर एनम यूजिंग, यूजिंग, रेडियूसिंग बैलन्स मेथड, बेटा 20% है आर ब पर लगाएंगे या कॉस में से पहले अक्यूमिलेटिट माइनस कर देंगे, कितना आ जाएगा बताएं, नेटबुक वेल्यू 12,800, और 12,800 पर हम लगाएंगे, कितना परसन बेटा है, 20%, 12,800 पर 20%, तो आरहें 2560, क्या इंट्री बनाएंगे दुबारा, इंकम, स्टेट्में डेट और प्रोविजन बढ़ेगा तो क्रेडिट, और अगर स्ट्रेट लाइन होता तो डेरेक्ली 20,000 पर 20% लगा देते हैं, तो यह आ जाता है, चार अदर, स्ट्रेट लाइन में हर साल कॉस पर रेट लगाते हैं, और रिड्यूसिंग में भाई, जो वेल्यू बच जाती यह उसके उपर रेट लगाते हैं, तो एंट्री के आएगी, बी, इंकम स्टेटमेंट डेट और प्रोविजन ग्रेडिट, अब बारह दार आट्सो पे लगा लो, 20% कितना आएगा, 2560 के एंट्री बनाएंगे, इंकम स्टेटमेंट डेट और प्रोविजन अकाउंट, अच वीटे हैं, यहाद है क्लियर है, क्वेशन बार 12,